panipat की परशुराम कॉलोनी में और विकास नगर के बीच में एक शख्स की पीट पीट कर हत्या कर देने का मामला सामने आया है। जानकारी के मुताबिक वारदात का पता तब चला जब लोगों ने गली के बीच मृतक सुदर्शन का शव पड़ा देखा। जानकारी के मुताबिक आखिरी बार सुदर्शन अपने भाइयों के साथ खाना खाने के बाद अपने कमरे पर जाने के लिए निकला था, जिसके बाद उसका शव मिला। परिजनों का आरोप है कि किसी ने उसके साथ मारपीट की और उसे अधमरा कर गली में छोड़ दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। मगर वारदात को किसने और किस लिए अंजाम दिया, ये अभी तक जांच का विषय है।
रात को 10 बजे ये अपने भाई के पास से गया है और दूसरे रूम पे अपने जा रहा था और उसके बाद हमें नहीं पता लगा कि कैसे क्या हुआ। जैसे मैं तो कहीं और रहता हूँ और जो ये ब्रदर एक्सपायर हुआ है और इसका murder किया गया है और एग्जैक्टली कुछ नहीं पता लग पा रहा है। police ने इन्वेस्टिगेशन तो की है, मौके पे सारी स्टाफ वगैरह आए थे, CIA की टीम भी आई थी और पोस्टमार्टम के लिए यहाँ लाया भी गया है। बट हमारे को इस चीज़ के बारे में नहीं अवेयरनेस है कि क्या एग्जैक्टली हुआ है। उसके दांत टूटे हैं, जैसा कि नीचे की तरफ के भी दांत टूटे हैं जो कि आसानी से नहीं तोड़े जा सकते या गिरने से नहीं टूटते हैं।
मामले की सूचना मिलने पर police की टीम भी मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया और परिजनों के बयान के आधार पर अज्ञात आरोपियों पर केस दर्ज कर लिया है।
करीब 8 बजे की एक आदमी गली में पड़ा हुआ है और ये हम वहाँ पे मौके पहुँचे थे परशुराम कॉलोनी विकास नगर में और परशुराम कॉलोनी की ज्वाइंट वो पड़ती है वहाँ पे। तो हम मौके पहुँचे तो हमें देखा इसका आइडेंटिफाई हो गया, ये सुदर्शन नाम है इसका और ये यूपी के रहने वाले हैं, यहाँ पे टाइल लगाने का काम करते थे। तो इसको फ़िलहाल जो पोस्टमार्टम होगा उसके बाद पता चलेगा कितनी चोटें लगी हैं, लेकिन फ़िलहाल हमें प्राइम फेशिया देखा तो इसमें 3 चोटें लगी हुई हैं इसको। तो अब पोस्टमार्टम होगा, उसके बाद उनके बयान ले लिए हैं, उसकी FIR दर्ज करेंगे और आगे कार्रवाई करेंगे।
हत्या करके फेंका गया है इसको?
क्या?
हत्या murder किया गया क्या पता सर आपको?
हाँ, संभावना यही है कि murder हुआ है, बाकी तफ्तीश में आएगा आगे।
आखिरी बार किसके पास था सर ये?
आखिरी बार ये इसका भाई था जो विकास नगर में रहता है, उनके साथ खाना वाना खा के ये अपने कमरे पर जा रहा था।
कोई झगड़ा हुआ सर, कोई लूटपाट या कोई?
नहीं, फिलहाल कुछ ऐसा लग नहीं रहा कि झगड़ा हुआ है या कुछ हुआ है, वो तो तफ्तीश के में जो सामने आएगा वो आपको बता दिया जाएगा।
तो रंजिश का मामला भी लगता है।
नहीं, रंजिश भी ये इसके घर वाले कोई रंजिश नहीं बता रहे हैं, ये कुछ किसी से कुछ लिंक ही नहीं बता रहे हैं कि वहाँ झगड़ा हुआ था या उससे कोई किसी बात की कहा सुनी हुई थी। फिलहाल तक तो कुछ कह नहीं सकते कि क्या हुआ था।
कोई पार्टी पुर्टी कर रहे थे रात को?
नहीं, पार्टी कुछ नहीं कर रहे थे।
बता दें, मृतक सुदर्शन उत्तर प्रदेश का रहने वाला था और panipat में किराए के मकान में रहता था, जहां वो टाइलें लगाने का काम करता था। बहरहाल police ने शव का पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों के हवाले कर दिया है और आगे की जांच में जुटी है। punjab kesari टीवी के लिए panipat से सचिन शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।